So hello my dear Commians, कैसे हो यार आप सब? मुझे उम्मीद है कि सब होंगे झकास। इस उम्मीद के साथ शुरू करेंगे आज की क्लास। तो निको भैया आए हो, क्या खास लाए हो? तो मैं आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लाया हूं जो कि काफी चर्चा का विषय भी है, मगर हम इस टॉपिक को सिर्फ एक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से समझेंगे। टॉपिक थोड़ी देर में मैं बता ही दूंगा, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से समझेंगे। अगर आप आखिरी तक देखोगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी नॉलेज एनहेंस ही होने वाली है। तो खासकर जो सीरियस स्टूडेंट है आखिरी तक देखें, आपको जरूर समझ में आएगा कि एज एन कॉमियंस हमें किस हिसाब से सोचना है, दुनिया किस हिसाब से चलती है, बिजनेस किस हिसाब से किया जाता है। हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए, कोशिश करूंगा कि मैं पंद्रह मिनट के अंदर ही रहे, लेकिन अगर लंबी हो जाए तो भी आपको अगर अच्छे से समझनी है चीजों को, आपको थोड़ा सा अपना माइंड ओपन अप करना है, तो फिर इस वीडियो को अच्छे से देखना है। लास्ट में मुझे बताना भी कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। तो भैया वीडियो किस चीज पर है? तो देखो जो हॉट टॉपिक चल रहा है अभी फिलहाल, जैसे कि आपको पता ही होगा, तीन जुलाई को सारी कंपनीज ने अपने टैरिफ रेट्स बढ़ा दिए। तो भैया जी उसी के ऊपर है, Competition Zaroori है। मगर हम यहां पर सिर्फ ये बात नहीं करने वाले कि भैया ऐसा हो गया तो वैसा हो गया और अब हमें यहां जाना चाहिए वहां जाना चाहिए। हम बारीकी से समझेंगे, क्योंकि being an commerce students, being an Commians, हमारा कर्तव्य है हर चीज को अच्छे से समझना और उसके बाद डिसीजन लेना। अगर आपने हर चीज को समझ के डिसीजन लिया है तो ओके, भावनाओं में बहकर अपन डिसीजन नहीं लेते हैं, क्योंकि वो पर्सनल डिसीजंस में भावनाएं आती हैं। प्रोफेशनली हमें हमेशा प्रोफेशनल थिंकिंग के साथ ही डिसीजन लेना है। अब मैं ये बात कर क्यों रहा हूं, Competition Zaroori क्यों है भैया जी, और यहां पर कॉमर्स कैसे इन्वॉल्व होती है, क्यों कॉमर्स पढ़ने वाले बच्चों को ये ज्यादा अच्छे से समझ में आता है, ये भी यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको समझना होगा और मैं कोशिश करूंगा कि मैं आप तक ये बात पहुंचा पाऊं। तो देखिए अभी अभी आपको पता चला होगा इंडियन टेलीकॉम ऑपरेटर्स जो हैं including Jio, Airtel, Vi, recently hiked their mobile tariff plans to enhance their average revenue per user, यानी कि जितना भी हमें एक रेवेन्यू एक यूजर के कनेक्शन से आता है उसको एनहेंस करने के लिए उन्होंने ऐसा किया है, जो कि स्टार्टिंग तीन जुलाई से हो चुकी है। आप सबको पता होगा जिन्होंने भी तीन जुलाई के बाद रिचार्ज कराया है उन सब के थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा लगे होंगे, है ना। तो यही है बात। तो भैया जी all mobile recharge plans from these telecom receives a price hike reflecting an increase up to 25%. Point क्या है कि भैया इन्होंने जो प्राइस हाइक की है वो पच्चीस परसेंट की है। आखिर कोई क्यों प्राइस हाइक कर देता है? एक तो वजह यह होती है कि भाई वो मार्केट में सस्टेन नहीं कर पा रहा। अगर आप ध्यान दोगे तो देखो एयरटेल के पास, देखो डाटा बदलता रहता है, ये दिसंबर दो हज़ार तेईस के हिसाब से बनाया गया है, है ना, ऊपर नीचे हो सकता है। तो भैया जी मैं अभी के हिसाब से आपको ये बता रहा हूं कि एयरटेल के पास तैंतीस परसेंट एक तरीके से कस्टमर बेस है अगर ओवरऑल बात की जाए। जियो के पास सबसे ज्यादा है उनतीस, तो ये अप्रॉक्स में समझ के चलना, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। और वीआई के पास है उन्नीस पॉइंट दो। अब बीएसएनएल के पास कुछ तो है, लेकिन इसकी बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि बीच में अभी आ गया। इन सब चीजों के बीच में जो सबसे ज्यादा बात हो रही है वो बीएसएनएल की ही हो रही है, पर हम धीरे-धीरे एक-एक चीज को समझते हैं। देखिए सबसे पहली चीज की आपको पता होगा कि भैया जी अगर मान लीजिए आप गए मार्केट में, छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूं मैं, आपको खुद से समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाहता हूं। मान लीजिए भैया जी इस मार्केट में दो लोग हैं, ठीक है जी, एक ये है, ये हमारे प्यारे कॉमियंस, और ये है हमारे पास ओनियंस, ठीक है, नाम ऐसे ही रख ले रहे हैं, ओनियंस, ठीक है जी। अब होता क्या है, होता क्या है, मान लीजिए, मान लीजिए ये, ये पूरा कटोरा एक प्रोडक्ट है, ठीक है, एक प्रोडक्ट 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 है, ठीक है जी। एग्जाम्पल के लिए कह दे रहा हूं मैं, ये प्रोडक्ट है, ठीक है। इसका क्या किया अपन ने, ये आधा किया, ठीक है जी, ये आधा किया, ये आधा हिस्सा इनने रखा, ये आधा हिस्सा इनने रखा, ओके। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए ये आधा हिस्सा इनके पास ये पहुंच गया, ठीक है, ये आधा हिस्सा इनके पास है, ये अपने हिसाब से इसकी एक प्राइस तय करेंगे। यहां पर देखिए ये इनके पास भी आधा हिस्सा पहुंच गया, ठीक है जी, ये आधा हिस्सा इनके पास पहुंच गया, ये अपनी प्राइस तय करेंगे। आपने रील्स कहीं ना कहीं मेम्स और वहां देखा होगा दिस इज बिजनेस, ऐसे करके आपने जरूर देखे होंगे, है ना। तो यहां पर भी यही पॉइंट है। तो अपन ने क्या किया भैया, कॉमियंस के पास आधा हिस्सा है, ओनियंस के पास आधा हिस्सा है। अब हुआ क्या कि कॉमियंस ने भैया जी, कॉमियंस ने भैया जी क्या किया, क्या किया, उन्होंने डिसाइड किया कि हम ना इसको चालीस रुपए रखेंगे, ठीक है जी। तो इन्होंने मान लिया कि मान लीजिए एक केजी चालीस रुपए के हिसाब से इन्होंने बेचने का सोचा। अब ओनियन ने देखा कि यार इस मार्केट में कोई और तो दिख नहीं रहा, आधा हिस्सा मेरे पास है, आधा हिस्सा इसके पास है, तो मैं क्यों ना एक काम करता हूं, थोड़े से पैसे लगाकर ये वाला हिस्सा भी ले लेता हूं। तो इन्होंने क्या किया, इनसे बात की और चालीस रुपए में ये वाला हिस्सा ले लिया, ठीक है जी, ये वाला हिस्सा ले लिया। अब, अब, अब इनकी टोकरी हो गई पूरी, इनकी टोकरी हो गई पूरी, ठीक है जी। कॉमेंट्स भैया जी खुश हैं, चले गए। अब यहां पर ओनियन भैया क्या करेंगे, चालीस रुपए की जगह अब इनके पास दो टोकरी हो गई और इसको इन्होंने पचास रुपए में भी अगर बेचा तो भैया सबसे ज्यादा बेनिफिट में कौन रहा, ओनियन भैया। लेकिन ओनियन भैया ये पचास रुपए में बेच कैसे पाए, पहले क्यों नहीं बेच पा रहे थे, अब कैसे बेच पाए? इसमें एक ही वजह है, क्योंकि अब इस मार्केट में ये आधा हिस्सा यहां से गायब हो चुका है। अगर मैं इसको एक मार्केट मानूं तो यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर पूरा का पूरा हिस्सा जो है अब ओनियन भैया के पास है। तो यानी कि यही पॉइंट होता है कि भैया जी आप किसी को भी मार्केट में अगर अकेला छोड़ देंगे, यानी मोनोपोली टाइप की मार्केट होगी, एक सिंगल मार्केट को अपन क्या बोलते हैं, मोनोपोली वाली मार्केट। तो अगर यहां पर यह होगा तो उनके हाथ में पावर आ गई है कि वो अकलौते हैं, उनके पास एक बेस है, इसलिए वो प्राइस हाइक कर पाते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट तो यही आपको समझना है, इसीलिए ये वीडियो बनाया गया है कि Competition Zaroori है। अगर Competition नहीं होगा तो कंपनीज चाहे आपकी हो, चाहे मेरी हो, चाहे किसी की भी हो, एक नॉर्मल थिंकिंग के साथ ये यही होता है कि वो प्राइस हाइक करते रहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनको टक्कर देने वाला कोई भी नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है किसी भी देश की इकोनॉमी के लिए, वो है Competition Zaroori है। पहला पॉइंट तो चलो ये हो गया। अब यहां पर यही हुआ था कि जियो आए थे, आए तो उन्होंने फ्री सर्विस लाए, लोगों को अपना यूज टू बनाया, अपना एक कस्टमर बेस बनाया, अपनी सिम हर घर तक पहुंचाई, फिर एक प्राइस तय किया। फिर उसके बाद इन्होंने अब धीरे धीरे प्राइस हाइक होती जा रही है, क्योंकि इनके पास बेस बहुत ज्यादा है।
एयरटेल ने भी देखा कि यार वो भी बढ़ा रहे हैं, हम भी बढ़ा देंगे, तो सबने अपने अपने प्राइस बढ़ा दिए। अब पॉइंट यह है कि यार अगर हम कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो हमें एक बात समझ में आती है कि यार अगर मान लीजिए कोई कंपनी सस्टेन नहीं कर पा रही तो डूबेगी, उससे बेटर है वो प्राइस हाइक करेगी। पर क्या अभी तक आपने ऐसा कोई न्यूज सुना कि जहाँ पर यह पता चल रहा हो कि भाई जियो एकदम बहुत ही खतरनाक घाटे में है, वो डूबने वाली है? ऐसा अभी तक हमने न्यूज नहीं सुना। हाँ, एक न्यूज जरूर सुनिए जिसमें बहुत मेम्स बन रहे हैं कि भाई जियो के मालिक अंबानी जी हैं, उनके बेटे की शादी है, शादी उन्होंने धूमधाम से बनानी है। देखो जिसके पास पैसा है, जिसकी जितनी हैसियत होती है वो उस हिसाब से ही शादी अरेंज करता है, उसी हिसाब से अपने गेस्ट भी बुलाता है। हर कोई चाहता है भाई हमारे यहाँ भी बड़े से बड़े गेस्ट हैं, लेकिन क्योंकि उनकी कॉस्टिंग उस चीज को अफोर्ड नहीं कर पाती तो वो नहीं करते। तो यहाँ हमारा मकसद ये पॉइंट से नहीं है कि ये ऐसे क्यों कर रहे हैं, ये वैसे क्यों कर रहे हैं, भाई उनकी जिंदगी वो डिसाइड करेंगे, उनके पास इतना पैसा है भैया, अलग अलग अब तो <laughs> एरोप्लेन फ्लाइट लगा दी गई है, कहाँ से कहाँ आएँगे लोग, कहाँ जाएँगे लोग, पर इसके पीछे उनकी अपनी बिजनेस थिंकिंग भी हो सकती है, है ना। जैसे वंतारा में जो उन्होंने किया है, कई लोग मानते हैं कि ये बिजनेस थिंकिंग है, लोगों को पता चला है, है ना। अनंत अंबानी जी का वो एक मतलब जो उनके बेटे जिनकी शादी हो रही है, उनका वो एक ड्रीम प्रोजेक्ट भी है। तो बिजनेसमैन जब सोचता है ना तो बहुत सारी चीजों के साथ सोचता है। लेकिन यहाँ पॉइंट ये है कि प्राइस हाइक जो होता है ना वो सिर्फ एक ही वजह से हो सकता है, क्योंकि आपको पता है कि अब आपको रोकने वाला कोई नहीं है। और यहीं पर आती है Competition की बात, और यही आपको समझना है कि Competition Zaroori है, क्योंकि अगर मैं भी होऊँगा या आप भी होंगे, अगर इस कंडीशन में होंगे तो कहीं ना कहीं आप बेनिफिट उठाने की कोशिश जरूर करोगे। अभी आप कितनी भी मॉरली बात कर लो, वरना हम बिजनेस करते ही नहीं, है ना। सीधी सी बात है, हम नॉर्मल व्यक्ति होते, नॉर्मल जीवन जी रहे होते। तो यहाँ पे पॉइंट क्या है, Competition Zaroori है। अब देखिए अंबानी जी अपने बेटे की शादी कर रहे हैं, ठीक है कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपको इनको रोकना है तो अब लोगों ने क्या स्टार्ट कर दिया, अच्छा अंबानी जी ने ऐसा किया है, एक काम करते हैं भगवान बीएसएनएल को लौटा दो, काश बीएसएनएल वापस हो जाए। आपको पता है गवर्नमेंट ने बहुत सारे पैकेज अनाउंस किए हैं और वो बीएसएनएल का रिवाइवल कर रहे हैं, लेकिन क्या हम भावनाओं में बहकर, क्योंकि हमें इसने धोखा दिया तो हम यहां पहुँच जाएँ, क्या ये सही होगा? हो सकता है कल को ये सही हो, लेकिन हमें विचारहीन विचारधीन होना पड़ेगा। हम ऐसे नहीं कि विचारहीन होकर कुछ भी सोच रहे हो, भावनाओं में बहते जा रहे हैं। आपको पता है बीएसएनएल एक टाइम पे नंबर वन कंपनी थी, सरकारी कंपनी, इसने खूब बेनिफिट दिया सरकार को। फिर ऐसा क्या हुआ कि अचानक से डूब गई? ये ऐसी कंपनी है जो गांव-गांव में अपना टावर लगा चुकी थी, फिर ये हट कैसे गई मार्केट से? एक ही वजह है कि इन्होंने अपग्रेड नहीं किया। एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपसे कहता हूं, भाई आप खुद से सोचो कि आपसे कोई कह रहा है कि भाई मुझे हजार रुपए दे दे, मैं तेरे लिए काम कर दूँगा। कोई कह रहा है मैं बारह सौ रुपए दे दे, मैं तेरे लिए काम कर दूँगा। मैं कह रहा हूं यार बारह सौ रुपए तो महँगे, हजार वाले से काम करवाते हैं। अब हजार वाला कह रहा है हाँ मैं काम कर दूँगा, पर उसने ये तो बताया नहीं कब कर दूँगा, उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, दस दिन बाद आएगा, पांच दिन बाद आएगा, आठ दिन बाद आएगा। और अगर कोई बारह सौ रुपए लेकर आपसे तुरंत काम करवाएगा, आप किसके पास जाओगे? और वो खुद आके काम करेगा, आपको उसके पीछे भी नहीं पड़ना। बताओ फिर आप किसके पास जाओगे? जब तक आपके पास पैसे की थोड़ी प्रॉब्लम होगी तब तक तो आप हो सकता है कि एक हजार वाले के पास चले भी जाओ, टाइम थोड़ा एडजस्ट भी कर लो, थोड़ा सुन भी लो, लेकिन जब भी आपके पास परचेजिंग पावर आएगी आप 1200 वाले के पास जाओगे। यहाँ पर भी वही है कि बीएसएनएल के पास बहुत अच्छा मूवमेंट था, बहुत अच्छी कंपनी थी, सब गांव-गांव में थी, क्योंकि ये सरकार की कंपनी थी तो ज़ाहिर सी बात है गरीब जहाँ पर कोई नेटवर्क नहीं पहुँचा पाता, जहाँ पे कॉस्टिंग बहुत ज्यादा लगती थी, वहाँ पर भी बीएसएनएल पहुँच जाता था। तो ये इसका बहुत ही बेनिफिट चीज थी। लेकिन वही बात है, वही बात है कि डोंट फॉरगेट, Competition Zaroori है, क्योंकि बीएसएनएल का उस टाइम पे कोई कॉम्पिटिटर नहीं था। तो वहाँ पे जो इंप्लॉइज थे, तो वो गवर्नमेंट इंप्लॉइज थे, है ना, मैनेजर लेवल पे जो बड़े बड़े पोस्ट पे बैठते हैं वो सब गवर्नमेंट है। वो धीरे धीरे क्या हो गए, इनकम्पिटेंट हो गए। धीरे धीरे थोड़े से ज्यादा वो कहते हैं ना कि प्राउड में आ गए कि भैया नेटवर्क आ रहा है, नहीं आ रहा है, जा रहा है, क्या जा रहा है, हमारा क्या है। एफिशिएंसी धीरे धीरे उनकी कम हो गई, ये माना गया है, ये मेरे वचन नहीं है, ठीक है, मैं किसी पे इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं किसी को पर्सनली नहीं जानता, है ना। लेकिन पॉइंट ये है कि बीएसएनएल ने भी उस टाइम वही गलती की थी जो जियो या बाकी कंपनीज इस टाइम करने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि जब आपके हाथ में मार्केट होता है ना तो पता नहीं पावर में कुछ ना कुछ तो ऐसा होता है कि आदमी कुछ ना कुछ गड़बड़ करना चालू कर देता है, कुछ ना कुछ उससे होता ही रहता है। तो यही बात बीएसएनएल के साथ भी थी कि भैया उनके यहाँ पे अगर आपने एप्लीकेशन डाला तो पता नहीं कब आएगा आदमी, कब लगाएगा, आप कंप्लेंट डालो, कंप्लेंट सॉल्व होते होते इतना टाइम लग जाता था। तो इसीलिए जब आप ये सोचते हो कि यार बीएसएनएल अच्छी थी, ये था वो था, वो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि फिर इनके पास पावर चली जाए। तो इसलिए हमारा मेन उद्देश्य एज अ कंज्यूमर क्या होना चाहिए, एज अ कंज्यूमर होना चाहिए Competition Zaroori है। इसलिए हम चाहते हैं कि बीएसएनएल भी रिवाइव करे ताकि बाकी कंपनीज में एक डर रहे कि भाई ये गवर्नमेंट कंपनी है और गवर्नमेंट तो सोशल वेलफेयर के लिए ज्यादा काम करती है, तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। फिर ये लोग भी ऐसी कोशिशें नहीं करेंगे कि अचानक से प्राइस बढ़ा दी और इतना ज्यादा परसेंटेज में प्राइस बढ़ा दी। समझ आ रहा है क्या पॉइंट है? Competition Zaroori है। भैया ये बात अगर आप बार-बार कह रहे हो Competition Zaroori है, इस वीडियो में मैंने इतनी बार सुन लिया, तो क्या ये बात गवर्नमेंट को समझ में नहीं आती? क्या ये बात बाकी लोगों को समझ में नहीं आती? इतने सारे इंटेलेक्चुअल हैं, आप तो पढ़ाते वक्त बोलते हो बहुत सारे रिसर्चर्स हैं दुनिया में, क्या ये किसी को समझ में नहीं आती? तो आती है। इसीलिए अपने पास, इसीलिए अपने पास एक Competition Act भी है, इसीलिए अपने पास एक Competition Act भी है। What is Competition Act 2002 in simple words, यानी एक प्रॉपर एक्ट बना गया है इन चीजों के लिए। इन चीजों में देखिए इनका पर्पस क्या है, an act to provide keeping in view of economic development of the country for the establishment of commission to prevent practice having adverse effect on competition. देखो एक पूरा एक्ट बनाया गया इस चीज को चेक करने के लिए कि Competition पे कोई एडवर्स इफेक्ट ना हो। To promote and sustain competition in market, to protect, protect इनका मेन पर्पस है, to protect the interest of consumers and to ensure freedom of trade carried on. And what are the objectives? Basic objective इसका यही है, it's aim to establish a framework of competition commission, protect free trade, prevent monopolies, monopolies को प्रिवेंट करना, एंड सेफगार्ड कंज्यूमर इंटरेस्ट। ये इनका पर्पस है। मोनोपोली को कंट्रोल करो और सेफगार्ड करो इंटरेस्ट कंज्यूमर के।
तो हमारे पास एक प्रॉपर एक्ट है जिनको ये चीज देखनी चाहिए। और अगर आप थोड़े भी, थोड़े भी क्यूरियोसिटी वाले हो, थोड़े से भी खोजी दिमाग वाले कॉमियंस हो, तो आप सर्च करिए, जब जियो आया था, जब उसने फ्री में सब कुछ बांटना चालू किया था, तो कई लोग पहुँचे थे Competition एक्ट के पास कि भैया ये तो गलत है, Competition के अगेंस्ट है। लेकिन उस टाइम पे जो भी डिसीजन आया होगा, ये तो क्योंकि हमारे लेवल की बात नहीं, बहुत हाई लेवल की बात है, उन्होंने देखा होगा, सोचा होगा, समझा होगा और जो भी डिसीजन लिया होगा लिया होगा। लेकिन अब हमें ये बात समझ में आ रही है कि अगर Competition की कमी होगी, किसी को पावर फील होगी, तो वो कुछ ना कुछ गड़बड़ करेंगे। अब यहां पर क्या एस्पेक्ट समझ में आते हैं एज अ टीचर अपने को, तो देखो कुछ चीजें आपको समझनी है। अकाउंट्स, अकाउंट्स में यहां पर क्या है भैया जी, तो देखो अगर मान लीजिए किसी कंपनी को कोई लॉस होता है तो रिकवर करने का एक ही तरीका है, वो अपने प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ाएंगे, कस्टमर को मनाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे, क्योंकि प्रॉफिट के लिए ही बिजनेस किया जाता है, अदरवाइज बिजनेस का कोई सेंस ही नहीं बनेगा, है ना। बिजनेस हमेशा प्रॉफिट मोटिव में ही होता है। और सीधी सी बात है कि भाई जब बिजनेस करते हैं तभी किसी को जॉब मिलती है, जॉब मिलती है तो हर किसी का घर चलता है, सिर्फ ओनर का घर नहीं चलता, हम सबका घर चलता है। तो मैं ये कभी नहीं कहूंगा आपसे कि कोई बिजनेसमैन है तो उसको सिर्फ उल्टा पुल्टा सुनाओ क्योंकि वो पैसा बहुत कमा रहा है, नहीं, वो कई लोगों का घर भी चला रहा है। आप सोचिए, हम लोग कहते हैं कि इंप्लॉयमेंट नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, कहां से आएंगी जब तक बिजनेस नहीं आएगा। जिस भी कंट्री में, जिस भी कंट्री में इकोनॉमी है या जहां पर भी growth हुई है, मुंबई में हुई है बिजनेस है, दिल्ली में होती है बिजनेस है, गांव से लोग शहर भाग रहे हैं, क्यों? क्योंकि बिजनेस है। तो हम किसी से इसलिए नहीं चिढ़ सकते या इसलिए उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते क्योंकि वो बिजनेस कर रहा है। पॉइंट यह है कि हम उसको ये पावर ना दे दें कि वो अपने आप को सुपीरियर समझ ले और कुछ भी करने लग जाए, और कुछ भी नहीं मतलब या फिर अपने जो उसको मार्जिन हो रहा है उससे भी ज्यादा कमाने लग जाए। यहीं पर बात आती है जो मैं बार बार कह रहा हूं, Competition Zaroori है। तो अकाउंट्स में हमें यह समझ में आता है कि भैया जी जब हम प्राइस, अगर हमारा नुकसान हो रहा होगा तो फिर हम ऑफकोर्स प्राइस बढ़ा सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल किया जा सकता है। मगर बस ये ध्यान में रखना पड़ता है कि सिर्फ अकाउंट्स में, सिर्फ अकाउंट्स में हम प्रॉफिट नहीं ध्यान दे सकते। कई बार हमें उन लोगों के बारे में भी सोचना पड़ता है, किन लोगों के बारे में, जो लोग बहुत मेहनत कर कर एक रिचार्ज कराते हैं, वो एक रिचार्ज वो अपने बच्चे के मोबाइल में कराते हैं ताकि मोबाइल से बच्चा पढ़ाई कर सके। और एक और चीज़ है जिसमें मैं थोड़ा सा लगता है कि अगर आप, आप देख रहे होंगे तो बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो वैलिडिटी नहीं देती। पहले ऐसे होता था वैलिडिटी बहुत कम प्राइस में आ जाती थी, तो आदमी क्या करेगा, वैलिडिटी ले लेगा, फिर जाके वाईफाई कहीं यूज करके अपना काम चला लेगा। अब आपको वैलिडिटी नहीं दे रहे तो सिम ही बंद हो जाती है, मतलब सिम पे आउटगोइंग इनकमिंग सब कुछ बंद हो जाता है। तो मुझे लगता है कि कंपनीज को इस पे ध्यान देना चाहिए कि वैलिडिटी को इनको एटलीस्ट मान लीजिए बीस तीस रुपए में, लेकिन महीने की एक वैलिडिटी आपको जरूर मिलनी चाहिए, अगर मान लो उनका कुछ अकाउंट ऊपर नीचे जा रहा है तो भी। हालांकि ऐसी कोई न्यूज़ नहीं आई है। तो अब पॉइंट क्या था कि अकाउंट सिर्फ प्रॉफिट के बारे में बिजनेस नहीं सोचना चाहिए, हमें यह भी ध्यान देना चाहिए कि भैया जी हमारे यहाँ बहुत सारे टाइप के लोग हैं, बहुत सारे ऐसे गरीब लोग हैं जो बहुत बड़े-बड़े सपने देखते हैं, उनको पूरा करने के लिए मेहनत मादा भी रखते हैं, लेकिन रिसोर्स प्रोवाइड कराना हमारी कंट्री का परम अध्याय परम हक है, मतलब कर्तव्य है। मगर पॉइंट क्या है कि क्या प्राइवेट कंपनीज ये सोच पाएंगी? नहीं सोच पाएंगी। इस पॉइंट पे हमारे पास फिर हमें ध्यान आता है बीएसएनएल। तो अगर ये पॉइंट है तो जी हाँ, बिल्कुल सही बात है कि हमें कई बार अगर हमें हर तबके तक पहुंचना है तो फिर हमें बीएसएनएल की जरूरत है। और हम ये उम्मीद करेंगे कि अगर बीएसएनएल वापस आता है तो वो अपनी कमियों को छोड़ कर आए। समझ रहे हो आप? क्योंकि सरकार तो इन्वेस्टमेंट कर रही है, लेकिन अगर उस इन्वेस्टमेंट को सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा तो फिर वो बात नहीं बनेगी। और यहां पर इकोनॉमिक्स भी आती है कि अगर किसी चीज की, अगर किसी चीज की, बहुत सिंपल सी बात है, अगर किसी चीज की डिमांड बढ़ती है, सप्लाई कम है, तो जाहिर सी बात है उसकी प्राइस भी इंक्रीज होती है। तो जब भी डिमांड को आप सप्लाई के साथ जोड़ते हो तो आपको पता है कि अगर सप्लाई कम है, डिमांड ज्यादा है, तो फिर ऑलमोस्ट प्राइस के चांसेस होते हैं कि वो बढ़ती ही है, है ना। अदरवाइज हमने सुना है कि अगर अगर सिर्फ डिमांड की बात करें तो इन्वर्सली होता है, वो डिमांड ज्यादा होने पर प्राइस गिर जाती है, मतलब प्राइस के ऊपर डिपेंडेंट है, और डिमांड कम होने पर प्राइस बढ़ जाती है, ऐसा होता है। लेकिन जब हम डिमांड और सप्लाई दोनों को जोड़ कर देखते हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर डिमांड बहुत ज्यादा है, डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई बहुत कम है, तो जाहिर सी बात है कि जिसके पास जो मटेरियल है वो हमेशा सोचता है कि इसको बढ़ाया जाए, इसको बढ़ाया जाए, तो यानी कि प्राइस क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। और यहां पर भी यही है कि हर कोई चाहता है, आज नेट की फैसिलिटी भी हमें मिल रही है, हम अगर एक रिचार्ज कराते हैं तो हमें सिर्फ ये नहीं है कि हमें नेट मिलता है, हमें नेट की फैसिलिटी भी मिलती है, हमें खूब सारे टेलीविजन के चैनल्स भी देखने को मिलते हैं। तो ये सारी चीजें हैं इसके अंदर, हमें बहुत सारी चीजें मिलती हैं। तो इस वजह से भी कहीं ना कहीं कंपनीज को लगता है कि उनके पास एक एडवांटेज आ गया है कि यार अपन प्राइस बढ़ा लेंगे, लोग थोड़ा सह लेंगे, नॉर्मल लोग तो सही लेंगे, लेकिन हमें उन परिवार के बारे में भी सोचना है जो एक रिचार्ज कराते हैं बहुत मेहनत से। तो उसके लिए तो मुझे लगता है कि हाँ <laughs> बीएसएनएल को रिवाइव करना चाहिए। बाकी आपकी क्या राय है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और फिर यहां पर हमारा पॉइंट आता है बिजनेस के ऊपर कि देखो बिजनेस जब भी किया जाता है तो सबसे पहले यही तरीका होता है कि लोगों को अपने ओर अट्रैक्ट करो, उनको अपना कंज्यूमर बनाओ। सबसे पहले क्या है, कंज्यूमर बनाओ। तो इन सभी कंपनीज ने यही किया है, सबसे पहले अपना कंज्यूमर बनाया, उनको एक लत लगवाई है, है ना, एक आदत डलवाई है कि यार अब नेट के बगैर जिंदगी अधूरी लगती है। ऐसा लगता है कि नेट अब हमारे बेसिक नीड्स होते हैं ना, रोटी कपड़ा मकान, अब नेट भी चाहिए, हेल्थ वेल्थ, तो वेल्थ पे तो अभी ध्यान ही नहीं दे रहे क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कुछ वेल्थी हैं वो बहुत ही ज्यादा वेल्थी बन रहे हैं, कुछ नहीं है तो वो वहीं रह जा रहे हैं। तो अब नेट के ऊपर भी ऐसा हो गया है कि भैया ये भी हमारी एक बेसिक नीड का हिस्सा बन गई है। तो यही बिजनेस का तरीका होता है, यही बिजनेस है। अगर आप कल को बिजनेस करना चाहते हो तो आपको ये समझना पड़ेगा और यही अपनाना पड़ेगा। आपको लोगों तक पहुंचना पड़ेगा, लोगों की जुबां पे अपना नाम लाना पड़ेगा, आपको उनको यूटिलिटी बतानी पड़ेगी, फिर वो आपको लेंगे और फिर इस तरीके से आपका बिजनेस फ्लोरिश करेगा।
बस ये है कि अगर आप कॉमियंस में से कोई बिजनेसमैन बनता है तो थोड़ा सा ध्यान रखिए। और मुझे पता है कि अगर आप में से कोई बनेगा और ध्यान नहीं रखेगा, मतलब अगर जनता ध्यान नहीं रखेगी तो आप भी प्राइस बढ़ा ही दोगे। तो यही इसीलिए ये वीडियो है कि Competition Zaroori है, क्योंकि अगर Competition आप किसी भी फील्ड में ले लो, आज आप रेलवे में ले लो, आज आप रेलवे में ले लो, अगर मान लीजिए रेलवे प्राइस बढ़ा लेती है तो आप में से कोई या हम में से कोई क्या कर लेगा? कुछ नहीं कर सकता। हम सिर्फ बोल सकते हैं। अपोजिशन जो सरकार में होता है वो बढ़ाता है, जो अपोजिशन में है, क्योंकि यहाँ पे किसी पार्टी वार्टी का कुछ नहीं है, लेकिन जो सरकार में होता है वो बढ़ाता है, जो अपोजिशन में होते हैं वो या तो फिर कोशिश करते हैं कि यार अगर उनको दिखता है कि ज़्यादा ही वो हो रहा है, लोगों का आक्रोश ज़्यादा है, तो फिर वो भी जुड़ जाते हैं, अदरवाइज कहते हैं हाँ चलने दो क्योंकि हमारी सरकार आएगी तो हमें भी तो यही करना है, समझ रहे हो। तो देश को चलाना भी जरूरी है, लेकिन मैनेजमेंट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि कैसे मैनेज करोगे आप, ये भी आपको बिजनेस में ही कहीं ना कहीं एक पॉइंट में सिखाया जाता है। तो ये सारे एक न्यूज़ से आप बहुत सारी बातें सीख सकते हो, बहुत सारी बातें समझ सकते हो, देख सकते हो कि एक कंपनी जिसको अभी कोई पूछ नहीं रहा था अब सब के सब उस पर टैग लगा रहे हैं। एक कंपनी जिसके लिए सब लोग जाए जा रहे थे कि यार ये सब कुछ आ गया है, हमने आईपीएल अभी फ्री में देखा है, है ना, लेकिन अब थोड़ा सा प्राइस हाइक हुआ और चीजें बदल रही हैं, यानी मार्केट डायनामिक होता है, ये भी आपको समझ में आ रहा होगा। तो हर एक न्यूज से अगर आप चाहो तो बहुत कुछ सीख सकते हो, पर एक बात हमेशा ध्यान रखना कि अगर आप किसी की तरफ जा रहे हो तो ये मत भूल जाना कि उससे लोग क्यों हटे थे, ताकि इनके ऊपर भी कहीं ऐसा ना हो कि इतना ज्यादा फोर्स बन जाए कि ये फिर से वही हो जाए कि मार्केट हम लीडर बन गए हैं, सब कुछ हमारा है, फिर से वही इनकम्पिटेंसी इनएफिशिएंसी ना आ जाए, है ना। तो हमें जब भी डिसीजन लेना है तो सब कुछ ध्यान से सोचकर समझ कर लेना है, क्योंकि हम कॉमन्स हैं। हर डिसीजन के कुछ प्रोज होते हैं, कुछ कॉन्स होते हैं। हमको प्रोज के साथ रहना है और ये देखना है कि कॉन्स का इफेक्ट हम पर कम से कम पड़े, तब जो आप डिसीजन लोगे वो प्रोफेशनली एकदम करेक्ट डिसीजन होगा। ठीक है जी। बाकी आपका इस पर क्या कहना है आप कमेंट में बताओगे, मुझे अच्छा लगेगा, है ना। हैशटैग कमेंट्स बोल के बताओगे तो मैं देख भी लूंगा उसमें कि क्या-क्या बोल रहे हैं, क्या-क्या है। और हाँ, ये मुझे जरूर लगता है कि थोड़ा बहुत सोचना चाहिए कंपनीज को, या कुछ ऐसे रिचार्ज लेकर आने चाहिए जिससे हमारा जो वो तबका है जिनके पास उतने पैसे अभी फिलहाल नहीं है, पर उनके पास सपने हैं, उनके पास मेहनत करने की लगन है, उनके पास दिमाग है, जुनून है, तो वो लोग भी कुछ बड़ा कर पाए। तो उसके लिए मैं हमेशा ही रिक्वेस्ट करूंगा। अब बाकी वही है कि कंपनीज के हाथ में होता है और ये एक बिजनेस है, पहले मार्केट बनाओ, फिर मार्केट में अपनी जगह बन गई तो फिर प्राइसेस बढ़ाओ, मुनाफा कमाओ। ठीक है, तो मैंने पूरी कोशिश की है आपको और अच्छे से समझाने की, जितना मैं समझा सकता था। मैंने आपको Competition एक्ट के बारे में भी बताया है, तो ध्यान रखिएगा हमेशा Competition Zaroori है और इसके लिए हमारे पास प्रॉपर एक्ट भी है जो कंज्यूमर के इंटरेस्ट का भी ध्यान रखता है और ये भी ध्यान रखता है कि कोई ऐसा तो नहीं कुछ कर रहा जिसकी वजह से आगे चल के Competition खत्म होने वाला है। ठीक है, तो आप चाहो, अगर आप खोजी दिमाग हो तो आप इसके ऊपर और भी चीजें पढ़ सकते हो और ये भी जान सकते हो कि भैया बीएसएनएल पहले तो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दिया उसने, अ, लगभग 2002 से 7-8 ऐसे ईयर तक, फिर उसके बाद वो अचानक से गिर गया क्योंकि जो हमारे पास बीएसएनएल क्योंकि सरकारी कंपनी है तो उसके अंदर जो हेड्स होते हैं वो सरकार के चुने हुए होते हैं और उनके ऊपर काफ़ी सारे करप्शन के इल्जाम और ये सब इल्जाम लग गए, तो सब लोग वहीं पे ध्यान देने लग गए और बीएसएनएल ने अपने आप को रिवाइव भी नहीं करा, यही सोच के हम तो गवर्नमेंट है भाई, हमें कौन क्या करेगा। तो देखिए गवर्नमेंट पे भी एक चेक जरूरी है, प्राइवेट प्लेयर्स आए और इनको गायब कर दिया, गायब तो नहीं मतलब काफ़ी नीचे कर दिया है, अब लोग उसमें वापस जाग रहे हैं। तो पुराने दाग भूल मत जाना, पुराने दर्द भूल नहीं सकते अपन, है ना। चलिए, तो यही पॉइंट था आपको समझाने का कि क्योंकि मैं देख रहा था कि कई लोग भावनाओं में बहकर एक साइड जा रहे हैं, तो आप अगर कॉमर्स से रिलेटेड हो, अगर आप कॉमर्स वाली थिंकिंग रखते हो, तो आपको हमेशा पॉजिटिव नेगेटिव दोनों को देखना है, फिर आपको डिसाइड करना है कि कौन सा पॉइंट है जो आपके लिए ज्यादा अच्छा है, उसकी साइड जाना है। ठीक है जी, हमारे लिए सारी कंपनीज वेलकम है, सबको गले लगा लेंगे, मगर जो ज्यादा बेनिफिट देगा वहां पर हम जाएंगे। ठीक है जी, साथ में थोड़ा सा सोशल बेनिफिट के बारे में भी आपको जरूर सोचना चाहिए। तो इस वीडियो में यही था, आई होप कि आपको वीडियो समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। आपका इसमें क्या व्यूज है और टैरिफ प्लान बढ़ जाने की वजह से आप पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है वो भी आप हमें कमेंट में जरूर बता सकते हो। और अब हम जाएंगे, है ना, और लास्ट में जो हमारा मोटो है कि हैव स्माइल्स स्प्रेड स्माइल्स, क्योंकि जिंदगी में उतार चढ़ाव तो चलते रहेंगे, चाहे कंपनीज हो चाहे पर्सनल लाइफ, मगर अगर हम मुस्कुराएंगे तो धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। तो मुस्कुराइए ना यार, क्योंकि इस दुनिया में आप आए हैं, ये बहुत बड़ी बात है, है ना। इस दुनिया को जी रहे हैं, इतने सारे वेदर्स को देख रहे हैं, बहुत मस्त बात है ये, ये मौका सबको नहीं मिलता। और आप इस सब चीज़ों को फील भी कर सकते हो, इसके बारे में सोच भी सकते हो, आपके पास कॉन्शियसनेस है। तो मुस्कुराओ ना यार, और फिर सिर्फ खुद क्यों मुस्कुराएंगे, हम सबको हंसाएंगे। इस उम्मीद के साथ अब निको भैया जाएंगे, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए tata tata tata, bye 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 bye.